तो जैसे कि आपको पता है हमने वन लाइनल करेंट अफेर की सीरी स्टार्ट करी है तो आज मैं पार्ट एट लेखे जो है आपकी सामने हूँ तो यह जो पार्ट है एट है इसमें आज हम पनने चाहेंगे नैशनल और इंटरनेशनल अवर्ड और ये वीडियो भी तूट तूट थी पार्ट में होने जाखा है तो आज मैं जो करवारी हूँ है पार्ट वन ठी है तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का प्रिए तो फर्स तो नोबल प्राइज 2021 तो नोबल प्राइज आपको पता है कि हर साल दिये जाते हैं जिसका मैडिसेन में फिजिक्स, केमिस्ट्री, एकोनॉमिक्स, लिट्रेचर और पीस ने जिसका कॉंट्रिबूशन होता है वो नोबल प्राइज तो है जो है एक और इन्टियान अबॉर्ड है तो जो नोबल प्राइज इस साल मेरे 2,041 में डिया गया है वो है डेविट जूलियस और यह यूसे के रहने वाले हैं डेविट जूलियस के साथ एक और है आर्डी पटाग पूटिन और यह लेबनान के रहने वाले हैं इन दोनों को भी जो दिया गया है क्या होता है हमारी ब्लस नोबल नोबल प्रैस बौल है क्या होता है हमारी बॉट्ली में संसेशन हो जाता है कि этого हम जला आया है इसे ने हमें पिंच किया है तो मेडिसिन में जो नोबल प्रैस किया है वो है डेविक जूलिस और है यह नहीं पटा पूथ इनको किसलिए गया है डिसकवरी ओफ रिसेप्टर फॉर टेमपरेचर एंट तच निक्स है फिजिक्स फिजिक्स में साइकूरो मैनाभी जापान सी और क्लाउस, हैसलमेन, जर्मनी के इन दोनों को गया है और फिजिकल मॉडलिंग ओफ एर्थ क्लाइमेट किसलिए फिजिकल मॉडलिंग ओफ एर्थ क्लाइमेट किसलिए फिजिकल मॉडलिंग ओफ एर्थ क्लाइमेट किसलिए फिजिकल मॉडलिंग ओफ एर्थ क्लाइमेट एक है नेक्स्ट इस केमेस्ट्री तो केमेस्ट्री में जो नोबल प्राइज इस पर गया है वो है बेंजमीन लेस्ट को और ये भी जर्मनी के रहने वाले हैं इनके साथ ही डैबेट अबलिसी मैकमिलान जो उनाइटर किंडम के हैं और इन दोनों को किसलिए गया है और दिर इस्ट्री कर और गयानो के टालेसे सो यह तो हो गया मैडिसीन फिसिक्स नेक्स्ट आम बूब करते हैं नोबल प्राइज और पीज तो आप ने देखा होगा कि मैक्सिमम टाइम अगर नोबल प्राइज इसमें से क्वेश्टन पूछते हैं तो नोबल प्राइज पर पीज सबसे ज़ादा पूछा जाता है तो 2021 में नोबल प्राइज पर पीज दिया गया था मारिया रैसा जो फिलिप्लीज की रहने वाली हैं और दूसरे थे दिमिट्री दूरुटोब और यह रश्यन थे और इन दोनों को किस लिए गया था और देर एफर्ट तो प्रोटेक्ट व्रिदम और एक्सप्रेशन नेक्स्ट इस नोबल प्राइज एकनामिक्स तो इसमें डेविट काड जो चानाड़ा के रहने वाले हैं और इनको क्यों दिया गया दिया है तो कॉंट्रिबूशन टू लेबर उकनामिक्स तो लेबर एकनामिक्स इनके साथ ही जोश्यू डि एंग्रिस्ट जो युनाइटेट स्टेट अमेरिका के रहने वाली है और दूसरे हैं गाईडो इंबेंस जो नीदर लैंड के रहने वाली है और इनको गया है और दिर मेथोडोलजी का कॉंट्रिवूशन तो अनलेसिस ऑफ कैजवल रिलेशनशिप के लिए गया है जोश्वा दी एंगरिस्ट और गाईडो इंबेंस को और डेविट कार्ड को गया है तो कॉंट्रिविशन तो लेबर एकनोमिक्स नेक्स्ट इस लिटरेचर तो लिटरेचर में जो इस पर नोबल प्राइस किया है 2021 का वो है अब्दुल्रजाग गुर्ना और यह तंजानिया की नोबलिस्ट है और इनको पैरडाइस के लिए जो है वो नोबल प्राइस दिया गया और उसमें अन्हें में क्या मेंशन किया था पर हिस अनकम्रोमाइजीं पैनेट्रेशन अब्दुल्रजाग गुर्ना जुतन जानिया की नोबलिस्ट है उनको पैरडाइस के लिए जो है वो नोबल प्राइस दिया गया आगी यह नोने उसमें क्या मेंशन किया गया है उसका डिटेल है तो इतना पूछा नहीं जाएगा फिर भी यहां मैंने मेंशन कर दिया है तो यह तो गोगी नोबल प्राइस तो अभी नोबल प्राइस 2022 की नहीं आए है इसलिए अभी मैं 21 के लिए कवर अप करवाई जो 2022 के हैं आयते हैं वो अक्टोबर मन्त में जो है अनौर्स होते हैं तो चलिए जो नेक्स्ट हम मूव करते हैं 66 फिल्म पेर अवार तूथाज परिंटी वो कौन थी थपड़ और इसको आपने आप में से मैक्सिम लोगों ने देखा भी लोगा तापसी पन्नु ने इसमें एक्टिंग करी थी तो बेस्ट डिरेक्टर का अवार्ड जो दिया गया वो थे ओम्राथ उनकी मूवी ताना जी के लिए देखें तो ओम्राथ को ताना जी के लिए जो है वो बेस्ट डिरेक्टर का अवार्ड मिला नेक्स्ट इस बेस्ट एक्टर का अवार्ड किसे दिया गया था इरफान खा अधम नेक्स्टिस बेस्ट एक्ट्रेस का वुस्ट टापसी पन्नो को दिया गया कौंसी मोवी के लिए थपढ़ब आग को याद करना है बेस्ट फिल्म पर ति Nepust родinner का वौड दिया गया है वह तापसी पन्नो को इसी मूवी इसकरने पर वो नेक्स है बेस्ट फ्लीबैक का award male category में गया है राघव चैतन्या को तो राघव चैतन्या को best playback singer award जो है वो दिया गया है अब best playback singer female की category में आशीश कॉर्थ को जो है वो ये अवाड कहा है तो यह तो होगे 66 film fair award 2021 अभी 67 थाने वाले है और उनका announcement जो होता है वोगा अगर्स्त में उसका announcement होगा तो अगरी 2022 के जो है वो pending है तो noble prize भी pending है 2022 का वो October में announce होते है और 67 film fair award 2021 भी अगर्स्त में जो है वो announce होगा तो next is Oscar award तो ऑसकर अवार्ड जो है 93rd ऑसकर अवार्ड 2021 जबकि इसका 2022 का भी announce हो गया है तो ऑसकर अवार्ड जो है इसमें best film का अवार्ड जिसे गया गया है वो है nomadland तो nomadland movie को जो है best film का अवार्ड दिया गया बेस्ट डिरेक्टर का अवार्ड यह है Chloe Chao को Chloe Chao को और कौन सी movie nomadland के लिए ही इनको जो है ऑसकर अवार्ड मिला है next is best actor तो best actor का अवार्ड दिया गया है Anthony Hopkins को और किसलिए इनकी movie the father के लिए next है best actress यहां spelling mistake होगा तो आप correct होगा यहां O नहीं होगा यहां A-C-T-R-E-S-S एक्ट्रेस तो यह अवार्ड किसको गया है वो गया है फ्रांसिस मैक्डोर मैन को ठीक है और इनको भी किसलिए गया है for the movie nomadland के लिए तो best film भी nomadland थी best director भी nomadland के की थी कौन थे Chloe Chao जो best actress थी वो थी फ्रांसिस मैक्डोर मैन और इनको भी the nomadland के लिए अवार्ड दिया गया है अब नेक्स्ट है पीछे हमने 93rd Oscar अवार्ड जो है वो डिसकस किये अब हम बात करेंगे 94th Oscar अवार्ड 2022 की अनॉंस हो चुके हैं तो बेस्ट इंटरनेशनल फीचर फिल्म का अवार्ड किसको गया है ड्राइव माई का मूवी को कौन सी मूवी ड्राइव माई का बेस्ट एक्टर इंट्र मेडिंग रूर्ड कसको गया है विल स्मित को प्राइव आवार्ड दिया गया है स्करावर्ड बेस्ट एक्रस इंट्र new लीडंby एंट sırव यहbud जेसिकर्र जैसिका चिसे लिए द्यस्टीन को बेस्ट तो आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा प्रीज लाइक शेर और सब्सक्राइब करना ना बुरें हम ऐसे ही आपके लिए और भी interesting videos लाते रहेंगे और अपने content को थोड़ा improve भी करेंगे अभी ये one-liner current affairs हमने start किये हैं धीरे धीरे हम जो है वो H.S. के exam के लिए भी एक series start करेंगे हैं जिसमें हम जो previous year की question papers हैं हमको discuss करेंगे अब तस्हिलदार का भी paper आ रहा है तो उसके related भी हम जो हैं जो previous year question paper हमको discuss करेंगे thanks for watching